Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपना poverty chapter यानी कि गरीबी चैप्टर को स्टार्ट करने वाले हैं। मतलब इनको ज़रूरी लगा हमारी इंडियन इकॉनमी में इस चैप्टर को डालना कि ये तो हमारी इंडियन इकॉनमी का एक बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा है। वो क्या है गाइस? गरीबी। हंसने की बात नहीं है वैसे, मुझे गरीबी एक बहुत बड़ा, अ, बड़ी समस्या है हमारे देश के सामने। और गाइस आप लोग देख सकते हो कि इस समय पर जब से कोविड लगा है उस समय के बाद से अनएम्प्लॉयमेंट, गरीबी, ये सारी चीज़ें हमें आसपास बहुत नज़र आती है। अब गरीबी को गाइस इन्होंने जब एक चैप्टर बनाया है तो कुछ तो लिखा होगा ना, अब वही चीज़ें हम पढ़ते हैं गाइस। देखो सबसे पहले गरीबी किसे कहते हैं, आप लोगों की लाइक ट्वेल्थ क्लास में आप लोगों को नॉर्मली पता है यार गरीब किसे कहते हैं, जो अपनी बेसिक नीड्स को पूरा नहीं कर पाता उसे हम गरीब कहते हैं। बेसिक नीड्स कौन सी होती है गाइस हमारी? रोटी, कपड़ा में पहनने को मिल जाए, खाने को रोटी मिल जाए, रहने के लिए छत मिल जाए, पढ़ाई, हेल्थ, ये हमारी गाइस गरीबी अगर हमें ये बेसिक नीड्स है और अगर हमें ये पूरी हम नहीं कर पाते तो हम गरीबी के अंदर आते हैं। सो, यानी कि हमारी पांच बेसिक नीड्स हम मैंने कौन सी बताई आपको, रोटी, कपड़ा, मकान तो आपको सुनने को मिलता है, लेकिन एजुकेशन भी हमारी बेसिक नीड में आता है गाइज, और हेल्थ भी हमारी बेसिक नीड में आता है। सो, अगर हमें ये नहीं मिल पाती, इसको हम नहीं अरेंज कर पाते, तो हम लोग गरीबी में कहलाते हैं। सो, गरीबी रेफर्स टू यानी कि poverty refers to state in which individual is unable, individual is unable to fulfil even the basic need, कि वो अपनी बेसिक नीड्स को भी फुलफिल नहीं कर पा रहा तो इसे गरीबी कहा जाता है। अब कौन गरीब है, तो हमारे बुक में दो नज़रिए से गरीबी को दर्शाया गया है। एक तो अर्बन एरिया यानी कि शहरों में रहने वाले गरीब अलग होते हैं गाइस, और गांव में रहने वाले गरीब अलग होते हैं। बुक के हिसाब से अगर देखें, मेरी नज़र में तो जो इंसान अपनी नीड्स को नहीं पूरा कर पा रहा वो गरीब है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या बताया गया, अर्बन एरिया में यानी कि शहरों में जो कूड़ा बीनते हैं, रैग पिकर्स, बैगर्स, भिखारी, या फिर जो छोटे-मोटे काम कर रहे हैं वो गरीब है, जिनके कच्चे मकान हैं, जो छोटे कच्चे मकानों में रह रहे हैं, जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी की फैसिलिटी नहीं है, जहाँ पे पानी नहीं है, वो लोग गरीब कहलाते हैं, ठीक है। लेकिन अगर रूरल एरियाज में बात करें तो हमारी किताब कहती है कि गांव में किन्हें गरीब कहा जाता है। वहाँ पे भी बहुत बड़े, कई तो गांव ऐसे होते हैं जहाँ पे गाइस सबके कच्चे मकान होते हैं, राइट। तो वहाँ पर किसे हम गरीब कहें, तो वो कहते हैं कि वहाँ पर जो लैंडलेस एग्रीकल्चर लेबर है, जिनके जो लेबर के पास ज़मीन नहीं है और वो मजदूरी कर रही है, खेती कर रही है, उन्हें गरीब कहा जाएगा। या फिर जिनके पास थोड़ी आ, मतलब जगह है लेकिन थोड़ी जगह है, बहुत स्मॉल होल्डिंग है, या फिर जिनके पास जगह है बट वो जगह जो है वो ड्राई है, बंजर ज़मीन है, उन्हें गरीब कहा जाएगा। या फिर गांव में जो छोटे-मोटे काम में लोग लगे हुए हैं, जो अपने दो वक्त का खाना तक नहीं जुटा पाते, उन्हें गरीब कहा जाता है।
सो, गरीबी, गरीब किसे कहा जाता है? हमारी बुक में ये दो तरीके से बताया गया है, एक अर्बन एरिया के सेंस में गाइस और एक रूरल एरिया यानी कि गांवों के सेंस में। अर्बन एरिया बोले तो शहरों के सेंस में गरीब हम किन्हें कहते हैं? जिनके पास कच्चा मकान है, जो जम रोडों पर रह रहे हैं, जिनके पास कच्चे कच्चे मकान, उनके पास पानी फैसिलिटी नहीं है, इलेक्ट्रिसिटी फैसिलिटी नहीं है, छोटे काम कर रहे हैं। हालांकि मेरी नज़र में कोई छोटा काम नहीं है, आई होप आप लोगों की नज़र में भी गाइस कोई छोटा काम नहीं है। हर एक इंसान जो काम करता है पैसा कमाने के लिए, मेहनत अपने रोटी पेट भरने के लिए करता है, तो कोई छोटा काम नहीं होता। इसलिए गरीब होना आ, कोई वो नहीं है, लेकिन मेरे हिसाब से गरीब को उस नज़रिए से देखना बड़ा गलत होता है। अगर कोई बंदा गरीब है और वो को, कोई कोई काम कर रहा है, चाहे वो छोटा काम है, ये हमारा नज़रिया है कि हम उसे छोटा समझ रहे हैं, हमारा नज़रिया है कि उसके काम को हम छोटा कह रहे हैं, लेकिन हालांकि उसके लिए वो काम उसका ईमानदारी का काम है, तो कोई छोटा काम नहीं है। छोटा काम कौन सा होता है गाइस? जो गलत काम होते हैं, क्योंकि आप वो छुप के करते हो, आप चोरी करते हो तो वो छुप के करते हो, वो छोटा काम है। कोई भी ईमानदारी से अगर पैसा कमा रहा है तो वो कोई छोटा काम नहीं है ऐसा। लेकिन बुक में एक अलग डेफिनेशन है, उस चीज़ को डिस्क्राइब अलग किया गया है। हम एक अपने नज़रिए से, मानवता के नज़रिए से देखते हैं, बुक एक अपने इकोनॉमिक रीज़न की वजह से देखते हैं, तो उनके लिए जो लोग बहुत कम अमाउंट कमा रहे हैं उनको वो लोग गरीब कह रहे हैं। ओके, अब ये लोग कहते हैं कि क्या फीचर्स है गरीब के, यानी कि फीचर्स क्या है पुअर पीपल के, यानी कि जो लोग गरीब होते हैं उनमें क्या क्या चीज़ें हैं जो हमें नज़र आती है। तो उन्होंने पहले कहा hunger, starvation and malnutrition, भूखे होते हैं, चीज़ें नहीं मिल रही होती, मेल न्यूट्रिशन होता है उनमें, जो खाने पीने से जो पौष्टिक आहार है उसकी कमी होती है गाइस, मेल न्यूट्रिशन होता है। मतलब लाइक अगर आपने देखा होगा बहुत कमज़ोर होंगे, प्रॉपर बॉडी उन लोगों की क्या कहते हैं न्यूट्रिशन वाली नहीं होती है कि उनको प्रोटीन, कैल्शियम, दूध मिल रहा हो। आज के टाइम में आप ऑलरेडी देखो महंगाई इतनी बढ़ा दी है ना कि गुस्सा आता है कि गरीब लोग किस तरीके से उन चीज़ों को पूरा कर पाएंगे। जो कम अमाउंट कमा रहा है वो तेलों के रेट तो इन्होंने बढ़ा दिया, हर चीज़ तो महंगी कर दी है। फिर ये कहते हैं कि हमारा देश गरीब क्यों है, हमारे देश की इतनी जनसंख्या गरीब क्यों है, तो उनमें कहीं ना कहीं ना रोल किनका है आप समझ सकते हो। तो hunger, starvation and malnutrition भी जो है गरीबों के अंदर पाया जाता है। अगर आप देखोगे इवन साउथ अफ्रीका की काफ़ी सारी वीडियोस आती है जिसमें बहुत पतले पतले बच्चे होते हैं। आपको पता है कि कई जगह ऐसी भी है गाइस जहाँ पर पत्तों की रोटी बनती है, जहाँ पर मिट्टी की रोटी बना के लोग खाने को मजबूर है क्योंकि वहाँ पर खाने के लिए कुछ नहीं है। ऐसी जगह भी है। अगर नहीं यकीन होता मेरी बात पे तो ज़रूर नेट पर सर्च करना कि ऐसी जगह भी है जहाँ पे लोग मिट्टी की रोटी बना के खाते हैं, ठीक है। तो वो क्या है, गरीबी की निशानी है, क्योंकि वहाँ पर कुछ नहीं है, उनके पास शायद पैसा नहीं है या वहाँ पर चीज़ें नहीं हैं, इस वजह से उनको ये स्थिति का भी सामना करना पड़ता है। सो हम लोगों को थैंक करना चाहिए अपने भगवान का कि हम लोग एटलीस्ट इन सारी चीज़ों से बचे हुए हैं। सेकेंड चीज़ गाइस, पुअर हेल्थ।
गरीबों, गरीब में ये लोग कहते हैं कि उनके जो हेल्थ सिस्टम होते हैं वो पुअर होते हैं। क्यों? क्योंकि खाना ढंग से नहीं मिल रहा है, न्यूट्रिशन सही से नहीं मिल रहा, इसलिए हमारा हेल्थ जो होती है वो डाउन हो जाती है। इसलिए जो हेल्थ है वो बीमारियों से घिरी रहती है। क्योंकि बीमारी कब लगती है गाइस हम लोगों को? जब हमारे शरीर को पौष्टिक आहार नहीं मिलता, हमारे सेल्स जो वाइट सेल्स कहलाते हैं गाइस वो बॉडी के नहीं होते, लड़ नहीं पाते बीमारियों से। नहीं तो बीमारी होती है, बॉडी के सेल्स लड़ते हैं, हम ठीक हो जाते हैं। लेकिन ये लोग बीमार क्यों रहते हैं? बिकॉज ऑफ पौष्टिक आहार इन्हें नहीं मिलता, तो इनका हेल्थ सिस्टम क्या होता है? पुअर होता है। थर्ड, लिमिटेड इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी, इनके पास इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी बड़ी कम होती है। रीज़न क्या है गाइस? क्योंकि स्किल, पढ़ाई लिखाई, एजुकेशन नहीं होती। अगर आप देखोगे जो रोड पर बच्चे रह रहे हैं, क्या उनके पास कोई बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है कुछ कर दिखाने की? नहीं, क्योंकि उनके पास पढ़ाई नहीं है, सोर्सेज नहीं है उनके पास, रिसोर्स नहीं है उनके पास, बुक्स नहीं है, किताबें नहीं है, स्कूल नहीं जाते, तो इसलिए वो कैसे कुछ बड़ा कर पाएंगे। हालांकि कई लोग जो ऐसे हैं जो बहुत ही लोअर फैमिली से हैं, लेकिन अपने बच्चों को पढ़ाते हैं और उनके बच्चे बहुत कुछ कर दिखाते हैं। सो, लेकिन गरीबों की अगर हम बात करें जो रोड साइड लोग रह रहे होते हैं गाइस, उनके पास इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी बड़ी ही कम होती है। डेट ट्रैप, डेट ट्रैप का मतलब क्या है गाइस? ये लोग घिरे होते हैं किस चीज़ में? डेट ट्रैप में। डेट ट्रैप बोले तो कर्जों में। क्यों? क्योंकि अगर ये कोई कर्ज लेते हैं तो जिससे भी लेते हैं, बैंक से तो लेते नहीं हैं, नॉर्मल आस पड़ोस से या फिर अपने रिलेटिव से या फिर जो मनी लेंडर्स होते हैं जो पैसा उधार पे देते हैं उनसे, जो कि बहुत high rate of interest charge करते हैं, जिसकी वजह से ये high rate of interest pay नहीं कर पाते और घिरते चले जाते हैं उस जाल में। उसके बाद है lack of facility of water and electricity. जो आ, हम लोग देखते हैं ऐसे लोगों को जो झुग्गी में रह रहे हैं या फिर रोड साइड्स रह रहे हैं या फिर बहुत छोटे छोटे जगहों पर रह रहे हैं, टेंट डाल के रह रहे हैं, तो गाइस वहाँ पर वाटर एंड इलेक्ट्रिसिटी फैसिलिटी नहीं होती है। तो ये भी माना जाता है कि गरीबी में ये चीज़ें देखनी पड़ती है। इसके बाद जेंडर इनइक्वालिटी, ऐसी जगहों पर गाइस पुअर पीपल में जेंडर इनइक्वालिटी होती है, यानी कि इनका ये नहीं होता कि लड़कियों को पढ़ाओ उन्हें कुछ बनाओ, अरे लड़कों को पढ़ा दे वही बहुत है। इनका तो बस ये होता है कि भाई लड़के कमाने लग जाएं, लड़के हैं तो कमाने लग जाएं, लड़की है तो दस साल में भी शादी हो जाती है, बारह साल में शादी हो जाती है, तो ऐसी भी सोच है। इसके साथ साथ जैसे बिगर फैमिलीज, मैंने बोला ना बड़ी फैमिली ये लोग रखते हैं कि कमाने निकल जाएंगे, छः छः हज़ार तो कमा के लाएंगे कम से कम लड़के, या आठ आठ हज़ार तो कमा के लाएंगे। तो इधर जो है बड़ी फैमिली होती है, क्यों? क्योंकि इनका ये नज़रिया नहीं होता कहीं ना कहीं कि दो बच्चे रखेंगे तो हमें उनको अच्छा भविष्य देना है, उनको पढ़ाना लिखाना है, क्योंकि ये खुद इतना ज़्यादा बेसिक स्टैंड नहीं ले रहे होते कि अपने बच्चों की नीड्स पूरी करें। तो इनका कहना ये होता है कि भाई बच्चे ज़्यादा होंगे, बढ़ जा, जब बड़े हो जाएंगे तो ज़्यादा पैसा कमाएंगे, लेकिन जब हम उन्हें एजुकेशन नहीं देंगे तो वो ज़्यादा कैसे कमाएंगे भाई। तो ये चीज़ समझ शायद इतनी नहीं होती लोगों में। जो लोग गरीबी की हालत में रोड साइड रह रहे हैं, आपको पता है उन लोगों के पाँच पाँच छः छः सात सात बच्चे होते हैं। लेकिन गाइस ये एक बहुत बड़ी समस्या है हमारे देश के सामने, जिसका मुझे लगता है कि बहुत जल्द ही सॉल्यूशन निकालना ज़रूरी है, क्योंकि ये सिर्फ इन्हीं चीज़ों को इफ़ेक्ट नहीं करती, ये हमारे देश की डेवलपमेंट को इफ़ेक्ट करती है। गरीब होने से आ, हमारे देश की डेवलपमेंट और उन लोगों की बेसिक नीड फुलफिल ना होना बहुत बड़ी समस्या है, क्योंकि उन लोगों की लाइफ जो है हमारे देश के लिए प्रीशियस है। इसीलिए गवर्नमेंट ने ये पांचों चीज़ें गाइज अगर आप देखोगे तो कहीं ना कहीं से फ्री में मुहैया कराने की कोशिश बहुत करी है। एजुकेशन भी फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे हैं, हेल्थ के लिए गवर्नमेंट हॉस्पिटल, खाना भी गाइज राशन सस्ता मिलता है, कपड़े भी आज की डेट में आप देखोगे काफ़ी, अब ब्रांडेड को छोड़ दो तो सस्ते भी मिलते हैं। और गाइज खाना, रोटी, कपड़ा और मकान के भी फैसिलिटी गवर्नमेंट कई बार देती है कि जो लोग झुग्गी में रह रहे होते हैं उनको घर अलॉट करे जाते हैं। सो गवर्नमेंट अपनी तरफ से कोशिश कर रही है, लेकिन वो कोशिश कहीं ना कहीं जनसंख्या इतनी ज़्यादा है कि कम पड़ जाती है। सो आई होप गाइज आपको ये चैप्टर समझ आया होगा। काफ़ी ज़्यादा हमारे देश की बुरी हालत को ये दर्शाता है। आई होप अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करना, और जो भी डाउट हो इंस्टाग्राम पर tabita massey आईडी है, पूछ लेना। Thank you.